नमस्कार, कीकेड में Mapping Components with Footprints के Spoken Tutorial में आपका स्वागत है, इस टुटोरियल में हम सीखेंगे संबंधित Footprints के साथ घटकों को मैप करना, इस टुटोरियल के लिए Electronic Circuit की बुनियादी जानकारी पूर्व अवशकता है यूजर को पता होना चाहिए कि कीकेड में Circuit Schematic को कैसे डिजाइन करते हैं और Electric Rule Check और Net List Generation कैसे करते हैं संबंधित टुटोरियल के लिए krapya-tutorial.org पर जाएं हम इस टुटोरियल के लिए Operating System के रूप में Ubuntu 12.04 के साथ कीकेड 2011-05-25 उप्योग कर रहे है कीकेड शुरू करने के लिए Ubuntu Desktop स्क्रीन के उपर बाइकोने पर जाएं पहला आइकन जो की Dash Home है उस पर क्लिक करें सर्च बार में टाइप करें कीकेड और एंटर दबाएं यह कीकेड में विंडो खोलेगा यी स्कीमा खोलने के लिए उपरी पैनल पर जाएं यी स्कीमा टैप पर क्लिक करें एक Info Dialog Box दिखेगा जो कहता है कि यह स्कीमाटिक नहीं डूण सकता ओके पर क्लिक करें अस्तेबल मल्टि वाइबरेटर जो पहले बनाया गया था मैं उसका सर्केट स्कीमाटिक प्रेयोग करूँगी ऐसा करने के लिए मैं File Menu पर जाऊंगी Open पर क्लिक करूंगी मैं इस विंडो को द्रश्य छेत्र में लाऊंगी उस फोल्डर को तुने जिसमें File Save की गई है और Open पर क्लिक करें यह सर्केट स्कीमाटिक खोलेगा मैं माउस का स्क्रोल बटन प्रेयोग करके जूम इन करूंगी हमने इस सर्केट के लिए Net List पहले ही बना लिया है अब हम घटकों को मैप करने की प्रकिरिया को देखते हैं जो Footprints के साथ स्कीमाटिक में प्रेयोग हुई है Footprint उस घटक का वास्तविक लेयाउट यानि विन्याद है जो Printed Circuit Board में इस्थित है घटकों को मैप करना शुरू करने के लिए यह स्कीमा विंडो के उपरी पैनल पर जाएं Run CV-PCB बटन पर क्लिक करें यह है CV-PCB विंडो खोलेगा यह Component Library Error शीर्षक वाला एक Dialog Box भी खोलेगा इसे बंद करने के लिए OK बटन पर क्लिक करें ध्यान दें कि यह Project1.net फाइल खोलता है क्रपिया याद करें कि हमने Netlist Generation टुटोरियल में यह फाइल बनाई थी CV-PCB विंडो को दो पैनल में विभाजित किया गया है बाइ पैनल में पहला कॉलम सीरियल नंबर यानि करम संख्या है दूसरा कॉलम स्केमाटिक में उप्योग हुए घटकों की सूची के लिए Reference ID दिखाता है तीसरा कॉलम संबंदित घटकों की Values दिखाता है दाया पैनल उपस्थित Footprints की सूची देता है अब हम घटकों को उनसे जुड़े हुए Footprints के साथ Map करेंगे हम CB-PCB विंडो के दाय भाग में चैनेद घटक यानी C1 के लिए उपलब्द Footprints की सूची देख सकते हैं अब हम चैनेद घटक से संबंदित Footprint देखेंगे CB-PCB विंडो के उपरी पैनल पर View Selected Footprint पर क्लिक करें यह Footprint विंडो खोलेगा जो चैनेद Footprint की इमेज दिखाता है हम अलग-अलग Footprints पर क्लिक करके उनकी इमेज़ भी देख सकते हैं अब मैं Footprint विंडो को बंद करूंगी पहले घटक C1 के लिए दाय पैनल से हम Footprint C1 चुनेंगे पहले घटक को C1 Footprint नियुक्त करने के लिए Footprint पर डबल क्लिक करें जैसा आप देख सकते हैं सूची में पहले घटक को C1 Footprint नियुक्त किया गया है उसी प्रकार दूसरे घटक C2 के लिए भी हम Footprint C1 पर डबल क्लिक करके इसे चुनेंगे अगले घटक D1 के लिए हम LED-3mm चुनते हैं Connector P1 के लिए हम Dye Panel से SIL-2 चुनते हैं मैं Dye Panel में इसे चुनने के लिए नीचे स्क्रोल करूंगी R1 के लिए हम R3 चुनते हैं R2 के लिए हम R3 चुनते हैं R3 के लिए हम R3 चुनते हैं U1 जोकी LM555 है के लिए हम DIP-8-300-ELN चुनते हैं जो आठ पिन वाला मानक IC फुट्प्रिंट है. अब CVPCB विंडो के उपरी पैनल पर Save Netlist and Footprint Files बटन पर क्लिक करके हम Netlist को सेफ करेंगे. ये Save Net and Component List विंडो खोलेगा. बहत द्रश्य के लिए मैं इस विंडो को Resize करूँगी. इस फाइल को सेफ करने के लिए Save पर क्लिक करें. ये फाइल को सेफ करेगा और स्वता ही CVPCB विंडो को बंद भी करेगा. अब Footprints की जानकारी के साथ Netlist अपडेट हो गया है. यहां घटकों को मैप करने की प्रखिरिया पूरी हो गई है. इस स्टीमा विंडो पर जाएं. अब इस विंडो को बंद करें. कीकैड में विंडो को भी बंद करें. यह हमें इस टुटोरियल के अंद में लाता है. इस टुटोरियल में हमने सीखा CV-PCB विंडो प्रेयोग करके संबंधित Footprints के साथ घटकों को मैप करना. निमने लिंक पर उपलब्द वीडियो देखें. यह स्पोकन टुटोरियल प्रोजेक्ट को सारांशित करता है. अच्छी bandwidth ना मिलने पर आप इसे डाउनलोड करके देख सकते हैं. स्पोकन टुटोरियल प्रोजेक्ट टीम स्पोकन टुटोरियल का उप्योग करके कारेशा लाएं चलाती है. ओनलाइन टेस्ट बास करने वालों को प्रमाण पत्र देते हैं. अधिक जानकारी के लिए एक रप्या, contact at spoken-tutorial.org पर लिखें. स्पोकन टुटोरियल प्रोजेक्ट, Talk to a Teacher प्रोजेक्ट का हिस्सा है. यह भारत सरकार के M.H.R.D.K. I.C.T. के माध्यम से राश्ट्रिय सक्षर्ता मिशन द्वारा समर्थित है. इस मिशन पर अधिक जानकारी spoken-tutorial.org.nmeict-intro पर उपलब्ध है. IIT Bombay से मैं शृति आ रहे, अब आपसे विदा लेती हूँ. हमारे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद.